अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज आपके लिए मैं aloo gosht की recipe लेके आई हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैंने हरा धनिया ऐड किया है, उसके बाद मैं छः या सात मैंने इसमें हरी मिर्च ऐड किया है। दो बड़े मैंने प्याज काट के रखा था, वो भी इसमें ऐड कर रही हूँ। और मैंने टमाटो भी काट के रखा है साइड में, ये भी अलग रख लूँगी। ये साबित मसाले हैं, ये धनिया और लौंग, इलायची, काली मिर्च और दालचीनी है, वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। ऐड करने के बाद इसे मैं अच्छी तरह से फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लूँगी। देखो हमारा पेस्ट रेडी हो चुका है। और मैं अब इसमें एक जार में मैं इसमें टमाटो कट करके रखा था, वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। मैंने तीन बड़े टमाटो लिया था, वो भी मैं इसमें डाल रही हूँ। और एक कोकोनट है, वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इस इस सारे मसालों को मैं अच्छी तरह से फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लूँगी। अब मैंने एक कुकर में मैंने ऑयल तीन टेबलस्पून में, बड़े टेबलस्पून में ऑयल ऐड कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें सारे मसालों को इस तेल में ऐड करके इसे अच्छी तरह से भून लूँगी ताकि इसके मसाले, इसका मसालों का स्मेल निकल जाए। और उसके बाद मैंने एक बड़े टेबलस्पून में जिंजर गार्लिक पेस्ट भी ऐड कर रही हूँ। इसको भी आप अच्छी तरह से भून लीजिए। और एक गोश्त है, गोश्त को मैंने साफ़ करके धो के रखा था, वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। एक बड़े टेबलस्पून में मैं नमक ऐड कर रही हूँ, हाफ़ टेबलस्पून हल्दी ऐड कर रही हूँ। सभी गोश्त और मसालों को अच्छी तरह से मिला लीजिए। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ताकि नमक और मसाले गोश्त को अच्छी तरह से लग जाए। देखो ये अच्छी तरह से मसाले और सभी लग चुके हैं। ये जो मैंने पीस के मसाले रखा था उसका पानी है, वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। वो भी इसे अच्छी तरह से ऐड कर लीजिए। और मैं पानी थोड़ा ऐड कर रही हूँ, सारे मसाले चिपक रहे हैं इसलिए इसे अच्छी तरह से गोश्त को भून लो ताकि मसाले और नमक सभी गोश्त के अंदर तक चला जाए। और मैं थोड़ा ये बहुत थिक है इसलिए और थोड़ा पानी ऐड करके ये जो नारियल और टमाटो का पेस्ट था वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अच्छी तरह से सारे मसालों में मिक्स हो जाने तक इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए।
देखो अच्छी तरह से सारे मसाले मिक्स हो चुके हैं। मिक्स हो जाने के बाद मैं एक टेबलस्पून इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ और थोड़ा नमक कम था इसलिए और थोड़ा नमक ऐड कर रही हूँ टेस्ट के हिसाब से। सभी को अच्छी तरह से मिला लीजिए और मैं इसे तीन या चार सीटी आने तक इसे पकने रख दूँगी। हमारा कौरमा सेवेंटी परसेंट पक चुका है। अब मैं इसमें जो कटे हुए आलू थे वो अब मैं इसमें ऐड करूँगी। देखो ये गोश्त भी अच्छी तरह से गल चुका है। मैं इसमें आलू ऐड कर रही हूँ और थोड़ा थिकनेस कम हो जाए इसलिए और थोड़ा पानी डाल रही हूँ इसमें। और एक एक या एक सीटी आने तक इसे इसे लॉक कर दूँगी। देखो हमारा कौरमा पक के रेडी हो चुका है। एकदम दिखने में बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही स्वादिष्ट लग रहा है। देखो एकदम आलू और गोश्त सभी अच्छी तरह से गल चुका है। देखो सभी पक गए हैं। अब मैं इसे एक बाउल में सर्व करूँगी। देखो कितनी मज़ेदार, कितनी टेस्टी recipe है। आप इसे ज़रूर अपने घर पर ट्राई कीजिए। मेरी recipe कैसी बनी है आप मुझे कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और अपने फ्रेंड्स, फैमिली फ्रेंड्स में सभी को आप मेरे recipe को शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स।